हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो मैं चैनल इनावर गार्णिंग एक्सपेरियंस में फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं बस अपने विंडो गार्डन का ओवर्वीव देने वाली हूँ छोट असा वीडियो है और उसके साथ ही मैं बताऊंगी जो भी मैंने यहाँ पे प्लांट से लगए है वो सब भी लो मेंटेनन्स प्लांट है विंडो गार्डन के लिए बहुत ही बेस्ट प्लांट होंगे जो भी मैंने यहाँ पे प्लांट लगाये हुए है जिने जादा देखबाल की जरूरत नहीं पड़ते सिर्फ वाटरिंग ही काफी है इन्हें फर्टिलाइजर भी नहीं लगता अब ही जैसे की समर बढ़ रहा है जादा गर्मी बढ़ रही है फिर भी ये जो प्लांट है अच्छे तरह से सरभायू कर रहे है तो ये शेड में है तो आप देख रहे हैं ये जो प्लांट है मनी प्लांट छोटे से मग में जो भी मग दिखा ही दे रहे है फाई रुपिज के मग है फ्रेंट सी ये सबी और बहुत छोटे छोटे हैं उसमें money plant बहुत ही कुपसूरती से बढ़ रहा है और हैंकर के नीचे आ रहा है तो बहुत कुपसूरत लग रहा है तो money plant किसी भी छोटे से planter में चल जाता है और उसके साथ ही यह जो है sting of banana यह भी मैंने बहुत simple सी मिट्टी में लगाया हुआ है garden soil में ही इसे प्रोपोगेट किया हुआ है और आगे देख रहे हैं spider plant जो कि बहुत ही कम maintenance में चल जाता है spider plant सिर्फ इसको summer में देख बाल चाहिए summer में अच्छे तरह से shade हमें इसे provide करना है spider plant को और next है ये एकसपरिगस फर्न तो ये इस टाइप के सब भी plant summer में बहुत अच्छे तरह से चलते हैं growth भी करते हैं और ये है baby tears ऐसे colorful अगर हमने pot select किये तो बहुत ही कुपसूरत लगता है window garden के लिए और ये है baby sun rose जो भी shade में है डारेकली धूप इस पर पढ़ती नहीं इसलिए इस पर flowers नहीं आ रहे हैं लेकिन इसके leaves होते हैं वो भी बहुत attractive होते हैं और ये जो है tangle heart बहुत ही ज्यादा growth करता है बहुत हैं करके आता है छोटे से planter में भी ये बहुत ही ज्यादा growth करता है बहुत लंबा बढ़ता है और देखिए कितना healthy है friends tangle heart plant directly धूप में भी बहुत अच्छी तरह से grow करता है शेड में भी अच्छी तरह से grow करता है और शेमी शेड भी इससे पसंद है सभी condition में ये grow कर जाता है और ये जो है छोटी से मग में जिसे hole नहीं है उसमें मैंने snake plant लगाया हुआ है जो ये लंबा वाला है और चोटी से मग में without hole वाले मग में जितने भी snake plant की वराइटी है वो चल जाती है उपर आप देख रहे है ये भी चोटा सा मग है इसमें हैंग करके आया है टर्टल वाइन और नीचे आप देख रहे है ये emoji pot में मैंने जेड प्लांट लगाया हुआ है उसके साथ है snake plant वो भी मग में ही है spider plant है spider plant भी friends हम without hole के मग में लगा सकते है ज्यादा ग्रोथ उसमें नहीं करता लेकिन कुपसरत लगता है और फिर से है tangle heart यहाँ पे जितने भी मैंने प्लांट उपर window garden के लिए सिलेक किये है तो वो सभी hanging वाले है और low maintenance है और यह रियो प्लांट साथ में यह emoji planter में मैंने लगाय हुआ है aloe vera prints aloe vera के जितने भी shade अच्छी लगती है उतनी धूप अच्छी नहीं लगती बहुत ही धूप में इसका black color हो जाता है और जितने हम इसे shade प्रोवाइड करें वो उतना greenish हो जाता है और फिर से है यह turtle wine तो turtle wine भी shed में बहुत ही कुपसूरती से बढ़ती है अगर हमने इसे directly धूप में रख दिया तो यह इतना growth नहीं करता उसके साथ ही है money plant उपर भी आप देख रहे हैं money plant और बागी के सभी hanging वाले ही plant से यहाँ पर arrange किये हुए तो मेरे छोटे से window में बहुत सारे plant मैंने यहाँ पर रख दिये है arrange किये हुए है तो जब बारिश का season होता है तो इसे 8-8 दिनों तक watering करनी के जोरुरत नहीं पड़ती आप इस summer चालू है इसलिए इसे एक दिन के बाद watering करनी ही पड़ते हैं बहुत सुख जाते हैं जब भी pot तो friends ये था मेरा आज का वीडियो window garden के बारे में मेरे plant के बारे में जो की window में मैंने यहाँ पर रख रखे हुए है friends वीडियो अच्छा लगा होता सब्सक्राइब कीजिए, share भी कीजिए और comment भी कीजिए thank you for watching friends, मिल दें next वीडियो में bye bye and happy gardening